आज हम जिस दुनिया में रहते हैं वहाँ अच्छी मार्केटिंग के थ्रू आप खराब से खराब बुक को भी बेस्ट सेलर बना सकते हो। इस मार्केटिंग की रेस में कुछ ऐसी बुक्स पीछे छूट जाती हैं जो बहुत अच्छी होती हैं। इस वीडियो में मैं आपको पांच ऐसी अंडररेटेड बुक्स के बारे में बताऊंगा जो शायद इतनी पॉपुलर नहीं है, बट उन बुक्स ने मेरी लाइफ में बहुत डीप इम्पैक्ट किया है। जो बुक्स मार्केटिंग और वर्ड ऑफ माउथ के थ्रू पॉपुलर हो जाती है, ज़रूरी नहीं वो अच्छी हो। कुछ बुक्स हिडन जेम्स की तरह इस पॉपुलैरिटी की रेस में आगे नहीं आ पाती। तो अब मैं आपको पांच ऐसी बुक्स के बारे में बताने वाला हूं, शायद जिनके बारे में आपने सुना भी हो या नहीं भी, क्योंकि वो books mainstream self help book से बहुत कम पॉपुलर हैं, बट इन बुक्स ने मेरी लाइफ में सबकॉन्शियसली बहुत डीप इंपैक्ट किया है। So let's start. Book number one, Big Magic by Elizabeth Gilbert. ये बुक मेरी लाइफ में तब आई जब मुझे इसकी सबसे ज्यादा जरूरत थी। इस बुक को पढ़ते टाइम मेरी कोई एक्सपेक्टेशंस नहीं थी, बट इस बुक ने मेरी वे ऑफ थिंकिंग को चेंज कर दिया। ये बुक बात करती है क्रिएटिव थिंकिंग की। कैसे जब आपके दिमाग में कोई एक आइडिया आता है तो वो आइडिया सिर्फ एक छोटा सा थॉट नहीं होता, बल्कि आप एक नई क्रिएटिव एनर्जी को जन्म देते हो। ये क्रिएटिव एनर्जी इस दुनिया में आने का वेट कर रही होती है आपके थ्रू। आइडिया एक लिमिटेड टाइम तक वेट करता है आपके फिजिकल एक्शंस के थ्रू इस दुनिया में आने के लिए, पर जब आइडिया को लगता है कि आपके अंदर वो will power नहीं है तो वो आपको छोड़कर किसी दूसरे इंसान को ढूंढने लगता है जो उसे इस दुनिया में ला पाए। I know ये एक बहुत वियर्ड और यूनिक कॉन्सेप्ट है, पर ऑथर इस कॉन्सेप्ट को प्रॉपर एग्जाम्पल्स के थ्रू डिफेंड करती है जो आपको बिलीव करने पे मजबूर कर देंगे कि आइडिया सिर्फ एक थॉट नहीं है। इस बुक को पढ़ने के बाद अब मुझे कोई भी आइडिया आता है तो सबसे पहले I make sure I write it down so that that creative energy always stays with me. तो आप भी इस बुक को ओपन माइंड के साथ पढ़ना and I assure you that this book will make you question the reality of creativity. Book number two, The Courage to be Disliked. Again, इस बुक के कॉन्सेप्ट्स भी आपको बहुत वियर्ड और यूनिक लगेंगे। इस बुक में ऑथर एक नई साइकोलॉजी, एल्डीरियन साइकोलॉजी के बारे में बात करते हैं। ये साइकोलॉजी नॉर्मल ह्यूमन साइकोलॉजी से बहुत अलग है। एक नॉर्मल ह्यूमन साइकोलॉजी में हम कॉज एंड इफेक्ट मेथड से सोचते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जैसे मैंने रनिंग बंद कर दी क्योंकि मेरे दिमाग में यही आता था कि मुझे बचपन में नी इंजरी हुई है and I can't run anymore. But ये बुक उस साइकोलॉजी को पूरा चेंज कर देती है। ये बुक आपको गोल ओरिएंटेड अप्रोच सिखाती है, ना कि cause and effect approach. For example, इस बुक को पढ़ने के बाद मेरा गोल था रनिंग करना, और उस गोल को अचीव करने के लिए मैंने अपनी नीज को स्ट्रेंथन किया and I started running again.
Running is amazing. It just soothes your whole body up.
अब आप दोनों साइकोलॉजी में डिफरेंस देख सकते हैं। जहां नॉर्मल ह्यूमन साइकोलॉजी ने मुझे पास्ट पर ब्लेम डालकर रनिंग करने से रोका, वहीं एल्डीरियन साइकोलॉजी ने मुझे रनिंग को एम बनाकर उसके लिए सॉल्यूशंस ढूंढने के लिए मोटिवेट किया। तो अब आपके ऊपर है, क्या आप पास्ट पर ब्लेम डालकर ऐसे ही बैठना चाहते हैं या न्यू गोल्स बनाकर आगे बढ़ना चाहते हैं। इस बुक में और बहुत कुछ है, specially about interpersonal relationships. तो इस बुक में मैं फ्यूचर में एक डिटेल वीडियो भी बनाऊंगा। Book number three, Start with Why. I know आपने इस बुक के बारे में जरूर सुना होगा, बट कितने लोगों ने इस बुक को एक्चुअली पढ़ा है? Very few. इस बुक के बारे में मैंने एक डिटेल वीडियो भी बनाई है पास्ट में, जो आपको ऊपर आई बटन पे मिल जाएगी। तो इसलिए मैं इस बुक के बारे में ज़्यादा डिटेल में नहीं कहूँगा, but this book can have a paradigm shift in your life. Book number four है I Have a Dream by Rashmi Bansal. ये बुक मेरी ओपिनियन में बहुत अंडररेटेड है, क्योंकि इस बुक में ऑथर ने इंडिया के some of the best social entrepreneurs का इंटरव्यू लेकर उनके बारे में लिखा है। इस बुक से मुझे रियलाइज हुआ कि जितने भी एंटरप्रेन्योर्स होते हैं उनका बस एक ही गोल होता है, to make the lives of other people better. अब वो चाहे आईफोन बनाकर हो या फिर इंडियन विलेजेस में टॉयलेट्स लगाकर। ये बुक बहुत कैजुअल और इजी टू रीड है, बट इसकी स्टोरीज बहुत पावरफुल है। इसमें आपको दिल्ली के चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरीवाल जी की भी स्टोरी मिल जाएगी। उनकी स्टोरी से मैं बहुत इंस्पायर हुआ, क्योंकि वो भी एक इंजीनियर थे जो लोगों की मदद करना चाहते थे, और लोगों की मदद करने के लिए उन्होंने पूरी दिल्ली की पॉलिटिक्स चेंज कर दी। Book number five, Twelve Rules for Life by Jordan Peterson. इस बुक से मैं बस एक स्टोरी शेयर करूंगा जो आज तक मेरे पॉस्चर को इफेक्ट करती है। ये कहानी लॉबस्टर्स की है। जब दो लॉबस्टर्स एक दूसरे से लड़ते हैं, या तो खाने के लिए या फीमेल लॉबस्टर के लिए, जो विनिंग लॉबस्टर होता है वो जीतने के बाद एक अग्रेसिव पॉस्चर में खड़ा होता है, और उस पॉस्चर में खड़े होने से उसके दिमाग में जो केमिकल्स रिलीज होते हैं वही सेम केमिकल्स हमारे दिमाग में रिलीज होते हैं अगर हम सिंपली अपने शोल्डर्स को पीछे करके और चेस्ट बाहर निकाल के खड़े हुए तो। ये सेम केमिकल्स आपको एंटी डिप्रेसेंट्स में भी मिलते हैं। इन केमिकल्स की वजह से आप लाइफ में ज़्यादा पॉजिटिव फील करते हो, ज़्यादा रिस्क ले पाते हो, लाइफ को और बोल्डली जी पाते हो, और सिर्फ किस वजह से? अपने स्टैंडिंग पॉस्चर की वजह से। तो जब भी मैं आज कहीं पे भी खड़ा होता हूँ तो ये लॉबस्टर की स्टोरी कहीं ना कहीं सबकॉन्शियसली मेरे दिमाग में होती है और वो मेरे स्टैंडिंग पॉस्चर को इफेक्ट करती है। So you can see how these books have affected my life. Ideas को पेपर पे लिखने से लेकर रनिंग करने तक और स्टैंडिंग पॉस्चर तक, हर चीज में इन बुक्स ने कहीं ना कहीं सबकॉन्शियसली मेरे दिमाग में कोई डीप इम्पैक्ट किया है। So definitely give them a try if you can. I hope इस वीडियो से आपको कुछ नया सीखने को मिला। ऐसे ही मैं अपने इंस्टाग्राम चैनल पे भी यूजफुल और नया कंटेंट शेयर करता हूँ, जैसे कि ये ये सारे लाइफ लेसन्स मैंने खुद अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट करे हैं। So follow me on Instagram if you can. I'll try to help you guys as much as I can. And thank you so much for all your support and messages. I feel really humbled. I'll make sure that I keep pushing out good content for you guys like this. I'll see you in my next video. Till then, happy reading and stay curious.